गया एयरपोर्ट से चोदा ऐएरपोर्ट से शुरू होगी इंटरनेशनल उडान, म्यामार भूटान और ठाइलंड के लिए सिदी फ्लाइट मिलेगी 14 अक्टूबर से शेडूल फ्लाइट शुरू करेगा यंगून गया यंगून फ्लाइट सप्ता में छे दिन मंगलवार, बुधवार, गुडवार, शुक्रवार, शनिवार वर रभीवार को है मियामार निशनल एयरलाइन्स 18 अक्टूबर से सब्ता में आपको बता दें चार दिन सोमवार, बुधवार, शुक्रवार रभिवार को शुरू होगी इसके लावा बोध कया से बैंकोक के लिए पहली बायर 9 केयर 29 अक्टूबर से सब्ता में 3 दिन बुधवार, शुक्रवार, रभिवार शुरू होगी बेतनाम हनोई से गया एरपोर्ट के लिए 8 चार्टर फ्लाइट 9 वा 22 अक्टूबर के अलावा बता दे चले आपको 2, 11, 16 वा 30 नॉंबर और 29 दिसंबर वा 1 जनवरी 2024 को निर्थारित है भुटान की डू केयर वेज ने भी अपना शिडूल जारी कर दिया है डू केयर वेज 3 दिसंबर से सता में 2 दिन पारो गया पारो और वापसी पारो गया पारो शुरू करने जारी है डू केयर वेज सेटी ओफिस बोध गया के सवनकुबार मिश्रा के अनुसार या सिवा दिसंबर से चनवरी 2024 तक केवी 220 बुधवार वर अभिवार को पारो से 11 बशकर 30 टेक ओफ वा गया में 12 दस पर लैंड करेगी और वापसी केवी 221 उसी दिन 13 दस यानी 11 दस में है और पारो फोटी 50 यानी 2 पचास बचे लैंड करेगी परवरी में उडान सोमार वशकरार को है पारो से प्राता आठ पचपन टेक ओफ और गया 49 बचे लैंड करेगी और वापसी 10 पचिस गया से और पारो 11 पचपन पर लैंड करेगी 29 अक्टूबर से थाईस माइल वा एयर एशिया की शिडूल फ्लाइट शुरू होगी 30 माइल W327 पैंकॉक से 12 बचे टेक ओफ करेगी वा गया में 14 यानी 2 बचे लैंड करेगी दिक्षांस एडू टेक लाया है दिक्षांस डिजिटल क्लास दिक्षांस डिजिटल क्लास का उपयोकर शात्र बना सकते हैं पढ़ाई को बेहद आसान और मज़ेदार दिक्षांस डिजिटल क्लास को स्कूल में बैठ कर देखना है तो पेन ड्राइब और स्मार्ट टीवी वनेगा सही माध्यम चलिए अब ये भी जानते हैं कि दिक्षांस डिजिटल क्लास का फ्री स्ट्रक्चर क्या होगा नरसरी से लेकर यूकेजी के लिए 7,000 नरसरी से लेकर दूसरी कख्षा के लिए 12,000 नरसरी से लेकर पांचवी तक के लिए 18,000 नरसरी से लेकर आठवी तक के लिए 24,000 नरसरी से लेकर दसवी तक के लिए 30,000 अगर आपको डेमो करना है तो उसके लिए आप दिक्षांस डिजिरल क्लास के यूटूब चैनल को विजिट कर सकते हैं हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को लाइक करना ना भूले धन्यवाद